हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 Pro Plus Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको बीच वाला जो बटन है इसे रीस्टार्ट की तरफ सरकाना है। इससे आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है। हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन का ये स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से फोन को हटा के रखना है। अगर आपके फोन का ब्लूटूथ जो है दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो ब्लूटूथ को बंद रखना है। और अगर आपके फोन का एयरप्लेन मोड चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी बंद रखना है। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार में तीन सेटिंग बताई है, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना तो इससे हमारे फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय बंद करके रखना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग पेज में लाएगा। आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्का तो साफ करना है। होता है क्या, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो ध्यान रखिएगा स्पीकर को हल्का तो साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा erase all data factory reset का, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा। आपको नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।